सीरियल शादी मुबारक की कहानी में भई काफी बड़ा ट्विस्ट आ गया है क्योंकि अब जो है भई प्रीती और केटी को एक नया प्रोजेक्ट मिला है जी हाँ आरेन मंतरी जो काफी बड़े मंतरी होते हैं वो जो है एक कॉक्टिल पार्टी को अरेंज करवाते हैं और कहते हैं कि चलिए मैं शादी मुबारक को ये कॉन्ट्राक्ट दे देता हूँ मैं देखता हूँ कि आप किस तरीखे से काम करते हैं आला कि ये बहुत बड़ा कॉन्ट्राक्ट मिला है प्रीती और केटी को तो ऐसे मैं प्रीती भी एक इसको चालेंज के रूप पे लेती है भाई प्रीती कहती है कि ये तो कॉक्टेल पाटी मुझे मज़ेदार तरीके से बनानी ही होगी भाई कॉक्टेल पाटी है आरेन मंतरी की तो अब इस पे मैं अपने पूरी जी जान लगा दूँगी अब इसी को लेकर यहाँ पर क्योंकि यंग जनरेशन और हमारे पेरंट्स की जनरेशन में काफी गयाप है जी हाँ सोच का काफी गयाप है और चीजों का भी काफी गयाप है तो चलिए आपको बताएंगे आज हम की आखिरकार आप क्या कुछ देखेंगे आज की एपिसोड में मगर उससे पहले अगर आप हैं नए तो आप हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले दरसल आप सभी को बता दे कि भाई यहाँ पर अब प्रीती को यह नया कॉंट्राक्ट तो मिल गया है मगर जनरेशन गैप के चलते प्रीती चीजों को समझ रही है क्योंकि प्रीती चाहती है कि यह कॉंट्राक्ट उसके हातों से ना चाहे प्रीती चाहती है कि ये कॉंट्राक्ट वो ही खुद से फुल्फिल करें अब ऐसे में आप सभी को यहाँ पर यह भी जानकारी दे दे कि भई यहाँ पर कुसुम की बेटियां प्रियांका को पहली सैलरी मिलने के बाद जो है नाइट आउट क्लब में जाने की डिमांड करती है जी हाँ जो अपनी मा को नहीं बताती मगर भईया भावी से परमीशन ले लेती है मगर यह सारी बाते कुसुम सुन लेती है और वो टिकेट को फाड भी देती है अब दूसरी और यहाँ पर केटी और प्रिती की पूरी प्लानिंग चल रही होती है कि किस तरीके से इस कॉक्टेल पाटी को काफी एंटेटेनिंग बनाया जाए और काफी जादा हाई क्लास भी यहाँ पर अब आप देखेंगे कि कही न कहीं जो है मंतरी साहब जो होंगे वो एक बार डांसर के डिमांड करेंगे और बार डांसर बोलेंगी कि मैं जितने शौट कपड़े पहनूंगी मैं उतने जादा पैसे लुगगी अब प्रीती जो है काफी कश्मो कश्मे हो गई है और बार डांसर ने भी प्रीती को ये बात कई है कि भई अपने प्रोफेशन के लिए तमाम कॉंप्रमाइजिस करने पड़ते हैं तो क्या ये कॉंप्टेल पाटी सक्सेस्फुल हो पाएगी क्या लगता है आपका उप हमें कॉमेंट सेक्शन में मैसेज करके जरूर बताएगा फिलाल आज की इस रिपोर्ट में बस इतना ही मगर तमाम अपडेट्स के लिए आप हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूलें धन्यवाद